नमस्कार, मेरा नाम है अमिताभ और Drishti IAS के इनडेप्थ श्रृंखला में एक बार फिर से आपका स्वागत है। 26 जनवरी 1950, जी हां, वो दिन जिसको हम गणतंत्र दिवस के रूप में जानते हैं। दरअसल गणतंत्र दिवस ही वो दिन है जब भारत एक संप्रभु राष्ट्र के रूप में विश्व के पटल पर जाना जाने लगा। आज के दिन ही भारत का संविधान लागू हुआ और इस दिन की एक ऐतिहासिकता के तौर पर एक परिपाटी है कि 26 जनवरी 1950 के दिन से ही पहले का राजपथ और वर्तमान में कर्तव्य पथ, उस जगह से रंग बिरंगी भारत की संस्कृति का परिलक्षण करने वाली झांकियों का प्रदर्शन होता रहा है। आज भी वो परंपरा जीवित है जिसके माध्यम से भारत के विविधता को, भारत की समृद्ध सांस्कृतिक विरासत को दर्शाने की, प्रदर्शित करने की कोशिश होती रहती है। आज भी उस परंपरा को हम जीवित रखे हुए हैं, उसका आनंद लेते हैं। हाल ही में गणतंत्र दिवस के उपलक्ष्य पर निकाले जाने वाली इन झांकियों को लेकर कुछ राज्यों ने आपत्ति दर्ज की, जिसकी वजह से ये मामला थोड़ा सा तूल पकड़ता नजर आया। आज हम आज के इस शीर्षक में हमारी कोशिश होगी, हमारा प्रयास होगा कि परीक्षा के दृष्टिकोण से हम आपको ये बताएं कि वास्तव में गणतंत्र दिवस के उपलक्ष्य में जो झांकियां निकाली जाती हैं उनकी पूरी प्रक्रिया क्या है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का संदर्भ और देखते हैं कि आज के संदर्भ को इस शीर्षक के अंतर्गत कि कैसे चुनी जाती हैं गणतंत्र दिवस की झांकियां, हम पूरे संदर्भ को समझते हैं। सबसे पहले चर्चा के बिंदु की अगर बात करें तो खबर के साथ देखेंगे चर्चा में क्यों है, प्रक्रिया क्या है, दिशा निर्देश वो कौन से होते हैं जिसके अनुसार ये झांकियां निकाली जाती हैं, फिर इन झांकियों का चयन किस आधार पर होता है। इन सारी बातों को समझने के अलावा इसमें हम ये भी समझें कि, कि उन झांकियों के आकार को लेके क्या कहा जाता है, किन किन मानदंडों को अपनाया जाता है, वो संपूर्ण प्रक्रिया क्या होती है, उसको समझने के साथ हम अभ्यास प्रश्न की ओर चलेंगे। सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र एक के लिहाज से यह संदर्भ आपके लिए महत्वपूर्ण है और हमसे जुड़ने के लिए अगर अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें, जिससे नोटिफिकेशन आपको प्राप्त होता रहे। खबर की बात करें तो फर्स्ट पोस्ट की है, big row over Republic Day tableaux how are they chosen for 26 January parade. तो 26 जनवरी के परेड में जो झांकियां हैं उनका चयन किस प्रकार होता है, इस खबर के सापेक्ष आज हम बात करेंगे चर्चा में क्यों है। जैसा कि हमने बताया किन झांकियों को चयनित किया जाता है एक प्रक्रिया के तहत, उस प्रक्रिया में कुछ ऐसे राज्य हैं जिनका चयन नहीं हो पाया है, तो उन्होंने इस प्रक्रिया पर सवाल उठाया है, अपनी आपत्ति दर्ज की है, उसकी वजह से इस मामले की चर्चा हो रही है। लेकिन हमारा मुख्य फोकस होगा इस प्रक्रिया को समझना, जिस प्रक्रिया के तहत 26 जनवरी में झांकियों का जो चयन होता है, जो प्रदर्शन होता है, उसको हम समझ सके। तो 26 जनवरी को कर्तव्य पथ, जिसको पहले राजपथ के नाम से जाना जाता था, वहां पर झांकियां निकाली जाती हैं। यहीं पर सशस्त्र बलों का प्रदर्शन भी होता है और इन झांकियों के माध्यम से हम विभिन्न क्षेत्रों में जो हमारी सांस्कृतिक विविधता है, जो हमारी एक समृद्ध सांस्कृतिक परंपरा है, उसके साथ साथ भारत की विविधता को हम समझने का, दर्शाने का प्रयास करते हैं। आपको बता दें कि हर साल में कुछ चुनिंदा संख्या में ही राज्य सरकारों की तरफ से, केंद्र सरकारों की तरफ से, कुछ मंत्रालयों की तरफ से और साथ ही कुछ विभागों की तरफ से जो झांकियाँ हैं उनका नामांकन होता है, उनमें से कुछ चुनी जाती हैं और उनका प्रदर्शन होता है। और ये आपको मैंने बताया कि हर वर्ष की एक परंपरा है जो कि 1950 से 26 जनवरी 1950 से चली आ रही है। इस बार जब 75वां गणतंत्र दिवस मन रहा है, जबकि फ्रांस के राष्ट्रपति यहाँ के मुख्य अतिथि के तौर पर आमंत्रित किए गए हैं इमैनुअल मैक्रा। आपको बता दें कि इन झांकियों का आनंद लेंगे, हमेशा एक अतिथि को इनवाइट किया जाता है। बता दें कि क्या है झांकियों के चयन की प्रक्रिया। तो देखिए, सबसे पहले हम ये समझें कि किस मंत्रालय के अंतर्गत ये संपूर्ण प्रक्रिया संचालित होती है, तो वो है रक्षा मंत्रालय। रक्षा मंत्रालय गणतंत्र दिवस के परेड और समारोहों की पूरी ज़िम्मेदारी लेता है, पूरी प्रक्रिया इसके अधीन होती है और हर साल सितंबर के महीने में एक इस प्रक्रिया को झांकी निकालने के लिए जो नामांकन की प्रक्रिया है उसकी लगभग शुरुआत होती है और अक्टूबर महीने तक ये पूर्ण कर ली जाती है कि ये तय कर लिया जाता है कि कौन-कौन सी झांकी चयनित होगी। आप ये बताएँ कि इसके लिए सबसे पहले एक प्रस्ताव की मांग की जाती है, चाहे वो केंद्र सरकार हो, केंद्र शासित प्रदेश हो, राज्य सरकार हो या विभिन्न जो मंत्रालय हैं उनको एक प्रस्ताव देना होता है कि हम यहाँ पर झांकी अपनी प्रदर्शित करना चाहते हैं। उस प्रस्ताव के बाद उनसे और डिटेल्स लिए जाते हैं और उसके बाद विभिन्न केंद्र शासित प्रदेश, राज्य सरकार और केंद्र सरकार के विभाग और मंत्रालयों की जो झांकियाँ हैं उनको चयनित किया जाता है। प्रस्ताव के बाद यह प्रक्रिया शुरू होगी, लेकिन उससे पहले समझ लें कि उनको क्या दिशा निर्देश दिए जाते हैं, किन निर्देशों का उनको पालन करना होता है। सबसे पहले अगर बात करें, चाहे वो राज्य हो, केंद्र शासित प्रदेश हो, विभिन्न विभाग हो, उनको एक व्यापक थीम के तहत ही अपनी झांकी तैयार करनी होती है। हर वर्ष के गणतंत्र दिवस की एक व्यापक थीम होती है जिसमें इन सारे बातों को, सारे पक्षों को समावेशित करते हुए इस थीम को डिसाइड किया जाता है। इस वर्ष के अगर थीम को भी देख लें तो इस वर्ष की थीम है विकसित भारत और भारत लोकतंत्र की मातृका। ये इस वर्ष की थीम है विकसित भारत अर्थात डेवलप इंडिया एंड भारत लोकतंत्र की मातृका, इंडिया मदर ऑफ डेमोक्रेसी। इस थीम के आधार पर ही विभिन्न राज्य, केंद्र शासित प्रदेश, विभाग और मंत्रालय एक व्यापक इस थीम को ध्यान में रखते हुए अपनी झांकी को तैयार करेंगे। पहला इंस्ट्रक्शन तो यही है कि थीम को ध्यान में रखना है। दूसरा है कि झांकियों में क्या शामिल हो, तो इसमें देखिए सबसे पहले जो इन झांकियों के लिए इंस्ट्रक्शन ये है कि जो प्रसिद्ध संस्थान के युवा योग्य डिजाइनर हैं उनको आप शामिल करें ताकि वो आपकी जो विशेष झांकियाँ हैं उसके उसके रख रखाव, उसका ख्याल रखेंगे, उसकी डिजाइन को ध्यान रखेंगे और जो प्रस्तावित झांकी है उसकी सख्ती से ये निगरानी करने का काम करेंगे। दूसरी अगर बात की जाए तो इन विभिन्न जो झांकियाँ अलग-अलग मंत्रालयों, विभागों, राज्य और केंद्र के अलग-अलग हिस्सों से प्रदर्शित की जाती हैं, तो इसमें जो इमेज होते हैं, कंटेंट होते हैं, वो कैसे बेहतर बेहतर प्रदर्शन कर सके, इसके लिए इलेक्ट्रॉनिक्स डिस्प्ले वॉल का इस्तेमाल भी किया जाता है और इसमें तकनीकी का भी सहारा लिया जाता है, चाहे वो रोबोटिक्स हो या मैकाट्रॉनिक्स हो। मैकाट्रॉनिक्स की अगर बात करें तो इसमें हम देखें electrical system, mechanical system, computer system और इंफॉर्मेशन सिस्टम को मिला के मेकाट्रॉनिक्स कहा जाता है। तो मेकाट्रॉनिक्स का उपयोग भी होता है, रोबोटिक्स का उपयोग भी होता है। इसके अलावा हम बात करें तो ए आर वी आर अर्थात ऑगमेंटेड रिफ्लेक्शन और वर्चुअल रिफ्लेक्शन का उपयोग भी किया जाता है। कुछ स्पेशल इफेक्ट्स भी इसमें बनाए जाते हैं ताकि झांकियों को और ज्यादा आकर्षक बनाया जा सके। तो तकनीकी का सहारा लेके झांकी को आकर्षित बनाने का काम किया जाता है। साथ ही ये ध्यान रखना होता है कि जो अलग-अलग राज्यों की जो झांकियां हैं उनमें बहुत ज्यादा समानता ना हो, उनमें अंतर हो। विशेष रूप से उस राज्य की जो विशेष लोक परंपरा है उसका परिलक्षण उसमें हो। हर राज्य दूसरे राज्य से बहुत ज्यादा सिमिलर झांकियों में अगर समानता दिखाई देगी तो उसको खारिज कर दिया जाता है। इस बात का विशेष ध्यान रखना होता है। साथ ही यह भी ध्यान रखना होता है कि जो भी ये झांकियां होती हैं उनमें उस राज्य, उस संघ राज्य क्षेत्र, उस विभाग या मंत्रालय के अलावा कोई अन्य लेखन या कोई अन्य लोगो उस पर अंकित नहीं होना चाहिए। यह भी एक इंस्ट्रक्शन है, इसका भी ध्यान रखना चाहिए। आगे की तरफ इसमें जब आप देखेंगे झांकियों को तो आपको दिखाई देगा कि हिंदी में, जैसे इस झांकी में देखें आप, आगे आपको हिंदी दिखाई देगी, पीछे की तरफ अंग्रेजी भाषा और साइड में अर्थात किनारे क्षेत्रीय भाषा का प्रयोग किया जाता है। साथ ही इस पूरी की पूरी झांकियों को बनाने के दरमियान पर्यावरण के तहत इस बात को ध्यान में रखा जाता है कि प्लास्टिक से बनी सामान जो भी सामग्री है उसका उपयोग न करें, जिससे कि पर्यावरण को किसी प्रकार की क्षति हो। हम कह सकते हैं कि ये इको फ्रेंडली झांकियां बनाई जाती हैं ताकि पर्यावरणीय क्षति जीरो हो, शून्य हो। झांकियों के चयन की अब अगर बात करें, इन इंस्ट्रक्शन के बाद अब चयन की प्रक्रिया की अगर बात करें तो आप आमंत्रण के बाद जो आपसे मांगा जाता है उसके बाद क्या होता है, जो रक्षा मंत्रालय है वो एक विशेषज्ञ समिति का गठन करता है, अर्थात इसमें स्पेशलिस्ट होते हैं। वो किन किन क्षेत्रों के स्पेशलिस्ट होंगे तो उस पर एक नजर डालें। ये कला के, संस्कृति के, चित्रकला के, मूर्तिकला, संगीत, वास्तुकला, नृत्य कला, ये विभिन्न क्षेत्रों के प्रतिष्ठित व्यक्ति होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि जो भी झांकी बनाई जाती है उसमें इन विभिन्न कलाओं के प्रदर्शन होते हैं और इन विभिन्न कलाओं का प्रदर्शन जो है उसका मूल्यांकन करने के लिए डिफरेंट सेक्टर्स के एक्सपर्ट को उसमें रखा जाता है। अगर उसमें चित्रकला की कोई चीज है तो उसका मूल्यांकन चित्रकला का विशेषज्ञ करेगा, culture से रिलेटेड है तो culture वाला करेगा, आर्ट का है तो आर्ट वाला करेगा, मूर्तिकला, संगीत, वास्तुकला से संबंधित, नृत्य कला से संबंधित जो भी प्रदर्शन है उसके लिए अलग-अलग विशेषज्ञों का जो पैनल है उस पैनल में इसका मूल्यांकन किया जाएगा। साथ ही ये लोग ये भी ध्यान देंगे, देखेंगे विभिन्न दिशा निर्देशों को देखते हुए कि वो थीम, उस कॉन्सेप्ट अर्थात अवधारणा, डिजाइन और इसके दृश्य का कैसा प्रभाव है, क्या वो निगेटिव इफेक्ट तो नहीं डाल रहे हैं, क्या उसका सकारात्मक मैसेज तो आ रहा है। साथ ही ये भी देखा जाता है कि जो स्केच है या जो प्रस्ताव है उसके डिजाइनों की जांच की जाती है। जो भी प्रस्ताव इन विभिन्न राज्यों, केंद्र के मंत्रालयों, विभागों द्वारा भेजा गया है, उस पूरे के पूरे जो स्केच प्रस्ताव है, डिजाइन है, उसकी पहले जांच होगी, फिर उनको संशोधन के लिए सुझाव भी दिया जाता है कि आप ध्यान रखें कि जो भी स्केच आप भेज रहे हैं वो सरल हो, रंगीन हो और ऐसा हो कि समझने में आसानी हो, बहुत जटिल नहीं होना चाहिए। साथ ही ऐसा होना चाहिए कि उसको देख के ही ये पता चल जाए कि वो क्या मैसेज, क्या संदेश देना चाह रहा है। उसके लिए किसी भी प्रकार उस मैसेज को समझाने की आवश्यकता ना पड़े, अर्थात स्वव्याख्यात्मक हो। कोई ऐसा चित्र या ऐसा प्रदर्शन जिसको देख के ही आप समझ जाएं कि वो ये बात कहना चाहता है, तो उसको स्वव्याख्यात्मक कहेंगे, अर्थात उसमें किसी भी चीज को लिखने की आवश्यकता ना पड़े उसको समझाने के लिए, किसी लिखित विस्तार की आवश्यकता ना हो। तो इन बातों का हम ध्यान रखेंगे, वहां पर ध्यान रखा जाता है। फिर झांकी में आप देखेंगे कि जब झांकियां निकलती हैं तो उन झांकियों के ऊपर पारंपरिक नृत्य होते रहते हैं। तो इन नृत्य के संदर्भ में जो डांस होते हैं उसके संदर्भ में यह ध्यान रखना है कि ये नृत्य जो है ये लोक नृत्य ही होने चाहिए, अर्थात वहां के स्थानीय जो लोक नृत्य हैं, जो परंपरागत नृत्य हैं, वो होने चाहिए। कोई ऐसा नृत्य नहीं होना चाहिए जिसका वहां से संबंध ही ना हो। साथ ही अगर वेशभूषा की बात करें और संगीत और वाद्य यंत्र की बात करें, आप देखेंगे उसमें जो लोग वेशभूषा पहन के झांकियों के ऊपर होते हैं, या जिस संगीत का उसमें प्रयोग किया जाता है, जिस वाद्य यंत्र का प्रयोग किया जाता है, ये संगीत, ये वाद्य यंत्र, ये वेशभूषा पारंपरिक होनी चाहिए और प्रामाणिक होनी चाहिए, अर्थात उसका प्रयोग वहां की परंपरा से जुड़ा होना चाहिए। प्रस्ताव में यह भी है कि नृत्य की एक वीडियो क्लिप भी भेजी जाती है, उसकी जांच की जाती है एक्सपर्ट कमेटी के द्वारा और तब फिर इसको हरी झंडी दी जाती है। फिर अगले चरण में क्या होता है कि प्रस्ताव का जो है एक थ्री मॉडल भेजना होता है, उस थ्री मॉडल में एक ब्लूप्रिंट के तौर पर भेजा जाता है। फिर वो भी जब पास हो जाता है तो उसके बाद अंतिम चरण में डिफरेंट जो फैक्टर्स हैं उसके आधार पर, उसके संयोजन के आधार पर इसको चयनित किया जाता है। उन फैक्टर्स में ये देखा जाता है कि इस पूरे के पूरे मॉडल का जनता पर क्या प्रभाव जाएगा, क्या संदेश जा रहा है, साथ ही झांकी के विचार और विषय क्या हैं, वो क्या समाज को संदेश देना चाहते हैं, कौन से थॉट उसके पीछे, उस झांकी के पीछे क्या संदेश है। इसके बाद उसमें शामिल जो विस्तार है उसकी डिग्री क्या है, विस्तार का मतलब कि वो कितनी गहराई तक, कितने दूर तक क्या कहना चाह रहा है। साथ ही अन्य कारकों के साथ संगीत जो है उस संगीत का भी मूल्यांकन करते हुए अंतिम चयन इसका कर लिया जाता है। हालांकि अंतिम रूप से चयनित होने के बाद अंतिम क्षण में भी किसी भी झांकी को विशेष परिस्थितियों में अगर आपत्ति होती है तो रोका जा सकता है। तो ये पूरी की पूरी प्रक्रिया है। अंत में आपको हम बताएं कि इसके आकार को लेके भी कुछ निर्देश होते हैं। झांकी का ये नहीं है कि आप आकार बहुत विस्तार दे देंगे, उसके भी कुछ लिमिटेशंस हैं। एक नजर डालते हैं, रक्षा मंत्रालय ये कहता है कि प्रत्येक प्रतिभागी को एक ट्रैक्टर और एक ट्रेलर उपलब्ध कराया जाएगा। अगर आपको उस ट्रैक्टर ट्रेलर जो उपलब्ध कराया जा रहा है मंत्रालय की तरफ से, उस पर अगर कोई आपत्ति है तो आप अपना भी ट्रैक्टर और ट्रेलर ला सकते हैं, लेकिन इसमें इस एक ट्रैक्टर और ट्रेलर के अलावा आप अतिरिक्त रूप से इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, उसकी सीमा है, एक ट्रैक्टर और एक ट्रेलर का ही इस्तेमाल होगा। झांकी उसी पर फिट होनी चाहिए और किसी भी अतिरिक्त ट्रैक्टर या ट्रेलर पर रोक है। कुल संख्या दो वाहनों से अधिक नहीं होनी चाहिए और इसकी भी दूरी, दोनों के बीच की जो दूरी है ट्रैक्टर और ट्रेलर के बीच में, वो छह फीट से अधिक नहीं होनी चाहिए। ट्रेलर के आयाम की अगर बात करें, उसके नाप की बात करें तो 24 फीट 8 इंच लंबा होता है। ऐसा नहीं है कि आप ट्रेलर बहुत बड़ा ले लें, ये उसकी निर्धारक एक आइडियल माप है। 8 फीट चौड़ा होना चाहिए, 4 फीट 2 इंच ऊंचा होना चाहिए, 10 टन की भार वाहन क्षमता होनी चाहिए, ये उसका एक पैरामीटर दिया गया है। साथ ही अगर झांकी की बात करें तो 45 फीट लंबी, 14 फीट चौड़ी और 16 फीट ऊंची झांकी हो सकती है। इससे छोटी हो सकती है, इससे बड़ी नहीं हो सकती। मैक्सिमम लिमिट दी गई है और जो 16 फीट हाइट की बात की जा रही है वो ट्रेलर या ट्रैक्टर के ऊपर नहीं बल्कि जमीन से उस हाइट की बात की जा रही है। तो ये पैरामीटर्स हैं इसके आकार के। इन सारी बातों को ध्यान में रखते हुए, इस सारे पैरामीटर्स को देखते हुए अंतिम रूप से वो झांकी चयनित होती है जिसका प्रदर्शन कर्तव्य पथ पर 26 जनवरी अर्थात गणतंत्र दिवस को होगा, जिसके लिए हम सभी आनंद के साथ उसका अपनी सांस्कृतिक समृद्ध विरासत का दर्शन करते हैं। अगले चरण अंतिम परिपाटी प्रश्न की तरफ चलने से पहले आपको बता दें कि 25 जनवरी तक 20 से 50 फीसदी की डिस्काउंट चल रही है, जिसमें दृष्टि लर्निंग ऐप पर यह उपलब्ध है। सभी ऑनलाइन पेन ड्राइव कोर्सेज और टेस्ट सीरीज पर किसी भी प्रकार की क्वेरी के लिए आपको दो नंबर दिए गए हैं, eight seven five zero one, eight seven five zero one, eight zero one zero double four zero double four zero पर कॉल करके आप इससे संबंधित कोई भी क्वेरी कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगी, उस लिंक के माध्यम से इस छूट का आप लाभ उठा सकते हैं। अंत में हमारी परिपाटी अभ्यास प्रश्न की है, तो आज का अभ्यास प्रश्न आपके सामने है कि 2023 के गणतंत्र दिवस पर सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार किस प्रदेश ने प्राप्त किया। ध्यान रहे 2023 अर्थात पिछले वर्ष का पूछा जा रहा है प्रश्न। तो आपसे हमारी उम्मीद है कि आप इसका सही जवाब देंगे। ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड या उपयुक्त में से कोई नहीं। इसका जवाब आप दें, लड़ते रहें, अपने लक्ष्य की ओर बढ़ते रहें। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।